हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल E Bole Toh English में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Indian Coast Guard के syllabus के ऊपर में, यानी आपने जिन जिन पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, GD, DB और YANTRIK के लिए, उन सभी पोस्टों के लिए जो syllabus रहने वाला है उसके बारे में हम बात करेंगे। और गाइज़, ये जितना भी syllabus है आपकी Indian Coast Guard की ऑफिशियल साइट में अपलोडेड है और मैं भी आपको वहीं से दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोग 100% विश्वास कर सकते हैं क्योंकि ये ऑफिशियल साइट में अपलोडेड है। तो दोस्तों, अगर बात करें कि Indian Coast Guard में इस बार कितने फॉर्म अप्लाइड हुए हैं, तो फ्रेंड्स आपकी जो फॉर्म अप्लाई करने की जो लास्ट डेट थी वो 16 जुलाई थी। और मैं आपको बता दूं कि इस बार लगभग साढ़े चार लाख फॉर्म अपलोड हुए हैं, यानी आपकी जो पोस्टें थी वो सिर्फ साढ़े तीन सौ थी और जो आपके फॉर्म अप्लाइड हुए हैं वो लगभग साढ़े चार लाख। तो आप लोग समझ सकते हैं कि कंपटीशन कितना ज़्यादा टफ रहने वाला है। तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करने की ज़रूरत है और आपको बहुत ज़्यादा स्मार्ट वर्क करने की ज़रूरत भी है, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करेंगे तो इस फॉर्म को या फिर इस पेपर को आप, आप पास नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आप देख रहे हैं कंपटीशन कितना ज़्यादा टफ होगा। और हाँ, मैं आपको ये भी बता दूं कि इसके अंदर जो, आ, जो डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होता है बहुत ज़्यादा टफ होता है। अगर आपके पास थोड़ी सी भी कोई दिक्कत समस्या है तो ये बिल्कुल वहाँ से आपको कह सकते हैं वहाँ से निकाल देंगे। तो इस प्रकार, इस प्रकार जो फॉर्म अप्लाइड हुए हैं उसमें बहुत ज़्यादा कटौती भी होगी, तो ये भी एक पॉइंट रहने वाला है। तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं जो हमारा मेन टॉपिक है कि syllabus क्या-क्या रहने वाला है। तो गाइज़, यहाँ पर जो Indian Coast Guard की ऑफिशियल साइट है वहाँ पर syllabus भी है और साथ ही साथ मॉडल क्वेश्चन पेपर भी हैं। तो यहाँ पर आप लोग अपना जो क्वेश्चन पेपर, जो मॉडल क्वेश्चन पेपर है वहाँ से देख सकते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर जो नाविक GD का syllabus क्या रहने वाला है, यानी जो जनरल ड्यूटी का जो पोस्ट था उसके लिए syllabus क्या रहने वाला है। तो गाइस, यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर जो आपका syllabus बटा हुआ है वह सेक्शन 1 में बटा हुआ है और एक सेक्शन 2 है। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं सेक्शन 1 की। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका जो पोस्ट, जो syllabus है वो साइंस का रहने वाला है, जिसमें क्या क्या आएगा। नंबर 1 पर नेचर ऑफ मैटर, यानी द्रव की जो प्रकृति होती है वो दे रखा है। यूनिवर्स में के अंदर जो आपका प्लेनेट है, अर्थ है, सैटेलाइट है, सन, और जो आपका जो इलेक्ट्रिसिटी एंड इट्स एप्ली जो एप्लीकेशन होते हैं वो भी दे रखा है। ये साइंस का फर्स्ट नंबर पर है। तो चलिए सबसे पहले साइंस के बारे में बात कर लेते हैं। और सेकंड नंबर पर force and gravitation, Newton's law of motion, work energy and power, जो कि आपके एयरफोर्स में भी सेम रहता है, और हीट हो गया, temperature, metals, non metals, carbon and its compounds, measurements in science, sounds and wave, यानी जो ध्वनि और जो तरंग वाला चैप्टर था वो भी है, और एटॉमिक स्ट्रक्चर जो है ये भी है। और फोर्थ नंबर पर बात करें तो बस साइंस का इतना ही था। फिर इसके बाद आपका सेकंड जो सेक्शन है उसकी बात करेंगे तो ये हमारा साइंस का syllabus था। चलिए बात कर लेते हैं मैथमेटिक्स के अंदर क्या क्या रहने वाला है। तो मैथमेटिकल सिंप्लीफिकेशन यानी जो सरलीकरण होता है वो है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन है, एल्जेब्रिक आइडेंटिटाइज है और लीनियर इक्वेशन है एंड पॉलिनोमियल्स हैं, साइमल्टेनियस है, इक्वेशन, बेसिक ट्रिग्नोमेट्री, ये सब कुछ आपका रहने वाला है मैथ में। फिर इसके बाद सिंपल मेंसुरेशन दे रखा है, जियोमेट्री है, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी है, एवरेज, मेडियन और मोड, यानी जो आपके माध्य माध्यिका वाले प्रसरण वाले जो चैप्टर था जिससे एयरफोर्स में हर बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है वो भी इसमें है। यानी माध्य माध्यिका आप लोग बिल्कुल कायदे से देख कर जाइएगा। इंटरेस्ट हो गया, यानी जो हमारा अर्थमेटिक का है interest, profit loss and percentage, work time speed और डिस्टेंस, ये भी आपका रहने वाला है मैथ में सेकंड पोर्शन में जो फर्स्ट जो सेक्शन है उसके अंदर रहने वाला है। तो गाइज ये आपका मैथ का जो syllabus था मैंने बता दिया। फिर आप बात कर लेते हैं इंग्लिश की। तो यहाँ पर आपका पैसेज रहने वाला है जो कि एयरफोर्स में भी आता है। प्रीपोजिशन, ये प्रीपोजिशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। करेक्शन ऑफ सेंटेंस यानी जो करेक्शन करने के लिए आता है, कह सकते हैं एरर टाइप का होता है, सेंटेंस करेक्ट करने के लिए यहाँ पर पूछा जाएगा। एक्टिव से पैसिवाइज या फिर पैसिव से एक्टिवाइज इंग्लिश में रहने वाला है। तो गाइज अगर नेक्स्ट बात करें तो नरेशन भी आने वाले हैं, डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट या इनडायरेक्ट टू डायरेक्ट, ये भी आपके आने वाले हैं। वर्ब्स, टेंस, नॉन फिनाइट्स यानी जो वर्ब से आता है टेंस से आता है, ये भी आपका रहने वाला है। पंचुएशंस भी रहने वाले हैं, यानी जो साइन लगाने होते हैं फुल स्टॉप, क्वेश्चन मार्क, ये भी आपके पंचुएशन भी रहने वाले हैं। फिर आपका दे रखा है substituting phrasal verb for expression, यानी यहाँ पर पूरा एक्सप्रेशन दे रखा होगा, उसके लिए आपको फ्रेजल वर्ब बतानी होगी और वन वर्ड भी आएगा आपका, सिनोनियम्स एंड एंटोनियम्स भी आएगा। मीनिंग्स ऑफ डिफ़िकल्ट वर्ड्स यानी डिफ़िकल्ट वर्ड की मीनिंग भी पूछ सकते हैं। तो और बात करें अगर नेक्स्ट पार्ट में इंग्लिश की तो यूज़ ऑफ एडजेक्टिव्स यानी एडजेक्टिव के यूज़ क्या रहने वाले हैं, कंपाउंड प्रीपोजिशन ये भी आपका रहने वाला है। और बात करें यूज़ ऑफ प्रोनाउंस यानी प्रोनाउन के यूज़ क्या क्या है, ये भी आपका यानी पूरा प्रोनाउन आने वाला है। तो ये हमारा सेक्शन वन में इंग्लिश का जो, जो हमारा syllabus था वो भी मैंने आपको बता दिया। फिर आपका आता है जनरल अवेयरनेस, इसके अंदर आपका जियोग्राफी आएगा, सॉइल आएगा, रिवर्स आएगा, माउंटेन्स, पोर्ट, यहाँ पर आइलैंड होगा और हार्बोरस, ये भी आपका रहने वाला है। फिर इसके बाद culture and religion, freedom movement यानी जो स्वतंत्रता संग्राम था वो भी रहने वाला है, कल्चर एंड रीजन रहने वाला है। फिर एक बात करें important national facts about India, यानी इंडिया के जो नेशनल फैक्ट्स हैं यानी जो राष्ट्रीय फैक्ट्स हैं वो भी रहने वाले हैं। जैसे कि आपका झंडा किसने बनाया था, झंडे के अंदर कितनी जो तीलियाँ होती हैं वो कितनी होती है अशोक चक्र के अंदर, ये सब आपके पूछ सकते हैं। हेरिटेज आर्ट्स एंड डांस यानी जो विरासतें हैं और आर्ट्स, कला और संस्कृति, ये जितने भी डांस हैं वो सब पूछ सकते हैं जनरल अवेयरनेस के अंदर। फिर हिस्ट्री हो गई, डिफेंस वॉर हो गया, नेबर्स हो गया, अवार्ड्स एंड अथर्स यानी जो अथर्स पूछे जाते हैं कि कौन सी बुक के कौन अथर रहने वाले हैं, अवार्ड्स हो गए, ये सभी आपके जितने भी कह सकते हैं जीके अवेयरनेस के अंदर आने वाला है। डिस्कवरीज, डिजीज़ एंड न्यूट्रिशियंस यानी जो आपके विटामिन विटामिन से क्वेश्चन बन जाते हैं वो भी आ सकते हैं। करंट अफेयर हो गया, language, capitals and currencies, यानी कैपिटल और करेंसीज से भी क्वेश्चन बनने वाले हैं, names, full forms and abbreviations. फिर आपका दे रखा है इमिनेंट, फिर दे रखा है इमिनेंट पर्सनैलिटीज़, फिर इसके बाद नेशनल बर्ड, एनिमल, स्पोर्ट, यानी नेशनल बर्ड, एनिमल, स्पोर्ट, इन सभी से क्वेश्चन बनने वाले हैं। Flower, anthem, song, flag, mountain, sports हो गया आपका, स्पोर्ट चैंपियनशिप्स हो गया, विनर्स हो गया, टर्म्स हो गया, नंबर ऑफ प्लेयर्स, यानी जैसे पूछ सकते हैं क्रिकेट में कितने नंबर ऑफ प्लेयर होते हैं, ये सभी आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं। हर गेम में, हॉकी में कितने हो गए, ये सभी आपके जनरल अवेयरनेस में आने वाले हैं। फिर बात करते हैं रीजनिंग की, तो स्पेशल न्यूमेरिकल आने वाले हैं, रीजनिंग, एसोसिएटिव एबिलिटी आने वाला है, sequence and spellings, unscrambling, coding and decoding, ये जितना भी आपका रीजनिंग में रहने वाला है वो सभी कुछ आने वाला है। यानी जो वर्ड को करेक्ट करने के लिए आता है, स्पेलिंग जो आगे पीछे होती है अनस्क्रैम्बल करने के लिए आएगा, कोडिंग डिकोडिंग करने के लिए आएगा, ये सब आपका रीजनिंग में बस इतना ही रहने वाला है। तो ये सेक्शन वन जो कि सभी के लिए बिल्कुल कंपलसरी है, सभी को देना पड़ेगा। और बात कर लेते हैं जितना भी आपका जो syllabus सेक्शन वन का आएगा, ये साइंस और जो मैथमेटिक है वो ग्रेड टेंथ यानी जो क्लास टेंथ की सीबीएसई का जो, जो syllabus होता है उसी से रहने वाला है। चलिए बात कर लेते हैं सेक्शन सेकंड में क्या क्या रहने वाला है। और ये हम बात कर रहे थे आपकी GD की, यानी जो कुछ GD का syllabus है इसमें आपका जो पेपर होगा दो पोर्शन में बटा होगा, सेक्शन वन और सेक्शन सेकंड में, ये GD के लिए। तो सेक्शन सेकंड की बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमारा सेक्शन वन में फिजिक्स था, सॉरी साइंस था, और सेक्शन सेकंड में जो हमारी फिजिक्स रहने वाली है। तो physical world and measurement, kinematics, law of motion, work, energy, power, Newton's law and application, circular motion, जितना भी आपका कह सकते हैं एयरफोर्स का syllabus था वही रहने वाला है। Motion of system, particles and rigid body, gravitation, property of bulk matter, thermodynamics, behaviour, perfect and kinetic theory, oscillation and waves, ये सभी आपका रहने वाला है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स रहने वाला है, करंट इलेक्ट्रिसिटी रहने वाला है, मैग्नेटिज्म और electromagnetic, induction and alternating currents, electromagnetic waves, यानी जितना भी आपका इंटर का syllabus था जो एयरफोर्स का था वो सबको रहने वाला है। ऑप्टिक्स हो गया, डुअल नेचर ऑफ लाइट हो गया, matter and radiation, atomic and nucleus जो भी हो गया आपका, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, कम्युनिकेटिंग सिस्टम, ये सब कुछ आपका रहने वाला है फिजिक्स के अंदर सेक्शन सेकंड में। अब बात कर लेते हैं मैथ की, तो ये भी बिल्कुल सेम है आपका जैसा कि एयरफोर्स में था। सेट्स, रिलेशन एंड फंक्शन, यानी जो समुच्चय दे रखा था आपका, संबंध दे रखा था, फलन दे रखा था, वो सभी कुछ इसके अंदर रहने वाला है। एल्जेब्रा के अंदर सभी जितना भी आता है वो सब कुछ रहने वाला है। फिर वेक्टर हो गया आपका, थ्री डी हो गया, ज्योमेट्री हो गया, लीनियर प्रोग्रामिंग हो गया, ये सब कुछ मैथ में रहने वाला है। फिर बात करें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ये भी आपका स्ट्रेट लाइन हो गया, इसके अंदर कोनिक सेक्शन हो गया, introduction of three dimensional geometry हो गया। कैलकुलस के अंदर लिमिट, डेरिवेटिव्स, कंटिन्यूटी, यानी जो लिमिट के अंदर लिमिट थे, फिर इसके बाद आपका सतत असतत वाले क्वेश्चन होते थे, अप्लीकेंट्स ऑफ डेरिवेटिव्स दे रखा, इंटीग्रल्स दे रखा, यानी कि जो समा, जो अवकलन के जो हमारे डेरिवेटिव्स होते हैं और समाकलन के डेरिवेटिव्स होते हैं वो भी इसके अंदर रहने वाला है, सब कुछ रहने वाला है, आप लोग देख सकते हैं। मैथमेटिकल रीजनिंग दे रखा है, प्रोबेबिलिटी दे रखा है, यानी प्रोबेबिलिटी आ सकती है, स्टैटिक्स आ सकता है, जितने भी आपके कह सकते हैं रीजनिंग वाले होते हैं मैथमेटिक के अंदर, वो सब कुछ इसमें आ जाएंगे। और बात करें जो इसका लास्ट है मैथमेटिक में रिलेशन एंड फंक्शन, जो कि मैं आपको ऊपर बता चुका हूँ। इसके अंदर relation and function, inverse trigonometry आने वाली है, functions, simple mensuration, geometry, measure of central tendency, average, median, mode, जो मैं आपको बता चुका हूँ, माध्य, माध्यिका, विचलन, ये सब कुछ आपका आने वाला है इसके अंदर सेक्शन सेकंड के अंदर। तो आपका जितना भी GD का syllabus था वो कंप्लीट हो चुका है। और ये जो सेकेंड पोर्शन है ये आपका syllabus जो है फिजिक्स और मैथमेटिक्स, ये ग्रेड एलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो सीबीएसई का syllabus है उसी के अकॉर्डिंग आने वाला है। तो चलिए बात कर लेते हैं, अब बात है हमारे DB की, यानी DB का syllabus क्या क्या रहने वाला है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर साइंस में, जो कि मैंने आपको बताया था नेचर ऑफ मैटर आप लोग पढ़ सकते हैं, mathematics, algebraic proportion, algebraic identities, linear equations and polynomials, simultaneous. English में आपका रहने वाला passage, preposition, correction of sentence, जो कि आपको ऊपर सेम मिला था वैसा ही। जनरल अवेयरनेस में ज्योग्राफी, सॉइल, रिवर सब कुछ सेम है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो सेक्शन वन है वो सभी का बिल्कुल सेम रहने वाला है, तो आप लोग समझ सकते हैं जो कि पिछले था वही बिल्कुल सेम टू सेम है। तो आप लोगों ने जो ऊपर देखा था वही इसमें भी है, सेम टू सेम है बस। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पर मन आ, बात करें अगर जो आपका यहाँ पर DB का था, यानी DB में सिर्फ सेक्शन एक का syllabus आएगा, बस यही इतना ही पेपर है। इसका जो पेपर है सिर्फ सेक्शन वन के अकॉर्डिंग होगा और कोई इसमें कुछ नहीं आने वाला है। तो इसका पेपर काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कम syllabus है, तो ये आसानी से आप क्लियर कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं YANTRIK का syllabus. तो जैसा कि मैंने बताया था सेक्शन वन सभी का सेम है, चाहे वो GD हो, DB हो या फिर YANTRIK हो, तो इनका भी सेक्शन वन सेम है। अब बात कर लेते हैं इन लोगों ने जो सेक्शन इनका जो थर्ड पूछा जाएगा वो इन लोगों ने जो डिप्लोमा इंजीनियरिंग करी है वो सब उसी से आएगा। जैसे कि यहाँ पर दे रखा है बेसिक कॉन्सेप्ट दे रखे हैं of resistance, inductance, capacitance, various factors affecting them, concept of current, voltage, power, ये सब कुछ आपका रहने वाला है। सर्किट लॉ, किरचॉफ्स लॉ, ये सब कुछ जितना भी आपका था वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पर जाकर आप गूगल क्रोम में या फिर गूगल में जाकर डाल सकते हैं कि Indian coast guard official syllabus, तो वहाँ से आप लोग बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं। तो ये आपका syllabus रहने वाला है YANTRIK का। तो कहें अगर YANTRIK का syllabus काफ़ी ज़्यादा टफ है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कोर्स है। और यहाँ से आप लोग जाकर जो इसके मॉडल क्वेश्चन पेपर है वो भी देख सकते हैं, यानी नाविक GD का, नाविक DB का, YANTRIK, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, यानी आपने जिस डिप्लोमा को लगाया है, इलेक्ट्रिकल का लगाया है तो आप लोग इलेक्ट्रिकल का आप सेक्शन देखेंगे, अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक्स का लगाया है तो इलेक्ट्रॉनिक्स का देखेंगे, अगर आपने मैकेनिकल का लगाया है तो आपको मैकेनिकल का कोर्स तैयार करना पड़ेगा, उसी अकॉर्डिंग आपका मॉडल पेपर दे रखा है। तो दोस्तों इतनी ही हमारे पास जानकारी थी, मैंने आपको बता दी। तो प्लीज़ अगर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।